So hello and welcome everyone to YouTube channel Formula Machine. तो कैसे हैं आप लोग? आई होप सभी अच्छे होंगे। तो बहुत सारे स्टूडेंट्स मुझसे कह रहे थे कि भैया आप एक वीडियो बना के प्लीज़ बता दीजिए कि हाउसेस कैसे हम अपने चेकआउट कर सकते हैं। हमें हाउसेज अलॉट हो चुके हैं IIT Madras की इस BS degree में, बट हम अपने हाउस को चेक नहीं कर पा रहे हैं, हमें पता नहीं चल पा रहा है कि हमें कौन सा हाउस अलॉट हुआ है। तो आज की वीडियो में हम यही चीज़ देखेंगे कि आप अपने हाउसेस को कैसे चेक कर सकते हैं कि आपको कौन सा हाउस अलॉट हुआ है। तो चलिए इस वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। और एक और चीज़, मेरा आज गला थोड़ा सा बैठा हुआ है, इसलिए आप थोड़ा सा एडजस्ट कर लीजिएगा, ओके। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं कि हाउसेज आप कैसे चेकआउट कर सकते हैं। तो पहले मैं आपको बता दूं कि यहाँ पे हमें हाउसेज किस बेसिस पे अलॉट होते हैं। तो यहाँ पे जैसे कि अपने ट्वेल्व हाउसेस हो गए, बांदीपुर हो गया अपना, कॉर्बेट हो गया, गिर हो गया, कान्हा हो गया, काजीरंगा हो गया, नलामला हो गया, नामदफा हो गया, नीलगिरी हो गया, पीचावरम हो गया, सारंदा हो गया, सुंदरवन हो गया और वायनाड हाउस हो गया। अब कुछ स्टूडेंट्स को लगता है कि हाउसेज जैसे मैं हूँ और मेरा फ्रेंड भी यहीं से है तो हम दोनों को सेम हाउस अलॉट होगा, तो ऐसा बिल्कुल नहीं होता है। अगर उसको बांदीपुर हो गया तो आपकी ज़्यादा चांसेस है कि आपको अलग कोई हाउस अलॉट हो जाए, पीचावरम हो जाए, कान्हा हो जाए, काजीरंगा हो जाए। तो हाउसेज रैंडमली अलॉट होते हैं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि आप सेम सिटी में है, एकदम अगल बगल है, अगल बगल आपका घर है तो आपको सेम हाउसेज अलॉट हो जाएंगे, तो ऐसे होने के बहुत कम चांसेस रहते हैं। तो हाउसेज यहाँ पर रैंडमली अलॉट हो जाते हैं, किसी स्टूडेंट को कोई भी हाउस अलॉट हो जाता है, ओके। तो ज़्यादातर जो मैंने अभी तक देखा है कि हाउसेज आपको रैंडमली अलॉट हो जाते हैं। आपका फ्रेंड यहीं का है, उसको अलग हाउस है, आपका अलग हाउस है, आपका कोई और फ्रेंड है उसका अलग हाउस है, ओके। तो यही सारी चीज़ें हैं। अब हम देखते हैं कि हमें हाउसेज अपने चेक कैसे करने हैं। तो यहाँ पे I I T M B S students, एक मिनट मैं शुरू से आपको बताता हूँ कि आपको हाउसेज चेक कैसे करने हैं। तो सीधे आपको आना है, सीधा अपना गूगल पे चेक करना है IIT Madras B S students portal. आप जैसे ही यहाँ पे ये लिखेंगे then उसके बाद आपको एंटर करना है। एंटर करने के बाद आपको यहाँ पे थर्ड वाली site I I T M B S students portal दिखेगा, आपको डायरेक्ट उस पर क्लिक कर देना है। मैं यहाँ पे स्टेप बाय स्टेप समझा रहा हूँ, आप प्लीज एक बार ध्यान से इस वीडियो को देखिएगा, वरना आप किसी और पोर्टल पे चले जाएंगे। तो अब यहाँ पे आप देख लीजिए, welcome to I I T M B S students portal आ गया है। अब आपको यहाँ पे कुछ नहीं करना है, साइन इन करना है। अब आपके पास ऑफिशियल ईमेल आईडी होगी तो आप यहाँ पे साइन इन कर सकते हैं। साइन इन करने के बाद आपका वहाँ पे हाउस शो हो जाएगा। तो मेरा साइन इन यहाँ पे हो चुका है। अब मैं आपको दिखाता हूँ मेरा हाउस कौन सा मुझे अलॉट हुआ है, और आप लोगों को मतलब आप लोग भी अब यहाँ पे अपना चेक कर सकते हैं कि आप लोगों को कौन सा हाउस अलॉट हुआ होगा। तो यहाँ पे आप जैसे ही आएंगे तो यहाँ पे आपको इलेक्शन काउंसिल का ये सारी चीज़ें दिखेंगी कि इलेक्शन में कौन कौन उठे थे, क्या क्या चीज़ें हैं, कब कब आपका इलेक्शन था। अब आपको यहाँ पे कुछ नहीं करना है, आपको यहाँ पे your info पे आ जाना है।
तो यहाँ पे आप देख सकते हैं योर इन्फो पे आते ही यहाँ पे मेरा नाम शो हो गया। मेरा नाम शो होने के बाद यहाँ पे मेरा रोल नंबर शो हो गया। रोल नंबर के बाद मुझे जो हाउस यहाँ पे अलॉट हुआ है काजीरंगा, वो यहाँ पे शो हो गया है। तो आप ऐसे करके अपने हाउस को फाइंड कर सकते हैं कि आपको कौन सा हाउस अलॉट हुआ है। अब आपको जो भी हाउस अलॉट हुआ हो आप आके कमेंट सेक्शन में एक बार मुझे बता दीजिएगा, ओके। तो यहाँ पे आप ऐसे ही जाके सिंपली हाउस को अपने चेक कर सकते हैं। फिर से मैं आपको स्टेप एक बार बता देता हूँ। आपको गूगल पे जाना है, I I T M B S लिखना है। एक मिनट मैं आपको फिर यहाँ दिखा देता हूँ। गूगल पे आप जैसे ही जाते हैं आपको I I T M B S student portal लिखना है। पोर्टल लिखने के बाद आपको थर्ड वाली साइट पे आना है। थर्ड वाली साइट पे आप जैसे ही आएंगे आपको यहाँ पे योर साइन इन करके आपको योर इन्फो में आना है। योर इन्फो में आने के बाद आपका नाम, आपका रोल नंबर और आपका हाउस यहाँ पे शो हो जाएगा, ओके। तो आई थिंक आपको ये सारी चीज़ें अब क्लियर हो गई होंगी। मैंने बहुत आराम से बहुत अच्छे तरीके से यहाँ पे आपको बता दिया कि हाउसेस कैसे आपको यहाँ पे अलॉट हुए हैं और आपको आपका कौन सा हाउस है, ओके। तो आज के लिए बस इतना ही रहने देते हैं। मेरी आवाज़ भी थोड़ी सी थोड़ी बैठ चुकी है, इसलिए आज के लिए रहने देते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल देन बाय बाय। और हाँ, एक और चीज़, अगर आपको डाउट आता है कमेंट सेक्शन में आप आके मुझसे पूछ सकते हैं। आपको जो भी हाउस अलॉट हुए हैं आप आके कमेंट सेक्शन में मुझे बता सकते हैं, या फिर और आपका कोई भी पर्सनल डाउट रहता है तो आप आके इंस्टा या लिंक्डइन में मुझसे पूछ सकते हैं, मैं वहाँ पे उसका आंसर कर दूंगा। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल देन बाय बाय।